अपने बच्चों को यह कहा कि मैंने खेती में कोई नहीं है, आगे पढ़ के आगे हमारी उत्सव बनाइए।
सदियों से चली आ रही पुरुष प्रधान मानसिकता को समय समय पर महिलाओं ने चुनौती देते हुए धरती से लेकर आकाश तक अपना परचम लहराया है। फिर चाहे वो भारतीय मूल की एस्ट्रोनॉट सुनीता विलियम्स हो, कल्पना चावला हो या देश और समाज के अलग अलग क्षेत्रों में काम करने वाली अन्य महिलाएँ। ऐसी ही एक महिला उद्यमी से आज हम आपको मिलवाएँगे, जिन्होंने दुग्ध उत्पादन में, सर्वाधिक दुग्ध उत्पादन में कई अवार्ड जीते हैं और जो ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएँ हैं या शहरी क्षेत्र की भी महिलाएँ हैं, उनके लिए एक मिसाल बनकर के सामने आई हैं। हमारे साथ हैं बिटाना देवी जी, जो राजधानी लखनऊ के एक छोटे से गांव में रहती हैं, मीरख नगर। उनसे हम बात करेंगे। बिटाना जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका उत्तर प्रदेश टाइम्स में। अ, पहले तो बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको कि आप एक महिलाओं के लिए एक मिसाल बनकर के आई हैं। कैसे ये शुरुआत हुई, थोड़ा सा अपने बारे में जानकारी दीजिए। छोड़ दीजिए इसको।
हमारे पिताजी ने एक पड़िया दी थी, वो पड़िया डेढ़ साल की थी।
जी।
डेढ़ साल में उसको से के बड़े फिर वो शादी तो हमको पता नहीं।
शादी कब हुई आपकी? अठहत्तर, अंकल बता रहे अठहत्तर में।
उन्नीस उन्नीस सौ अठहत्तर में।
अच्छा, तो उसी समय दिया था आपके पिताजी ने?
नहीं, उसके बाद में दिया था, एक साल दो साल के बाद गौना आया तीसरे में, उसके बाद में थाने में उसके बाद में पड़िया दी थी।
अच्छा। हम्म।
तो उसको से पाल के बड़ी किया उसने। एक जब गाभिन हुई तो ब्याई, तो उसने दूध दिया तो अब खाने से ज़्यादा हो जाता, तो क्या करें, कुछ तो व्यापार करना है। तो कहा थोड़ा थोड़ा करके बेचे, जब उसको बेचा तो काफ़ी फ़ायदा जान पड़ा, तो दूसरी उसकी पड़िया भी हुई।
हम्म।
उसके बाद फिर धीरे धीरे बढ़ते गया बढ़ते गया, तो एक जब अवार्ड मिला तो और खुशी हुई। फिर एक चमरतलिया गांव से गाय खरीदा, गाय से ज़्यादा उपलब्ध हुई, बढ़ते गए आगे, तो हौसला जो है आगे बढ़ते गए। उसके बाद फिर हमारे पास पांच गाय हो गई और भैंसें हो गई, दोनों मिला के दूध सौ से ऊपर मीटिंग में उठ गया। फिर हमने फिर सोचा कि और आगे बढ़ाएं, ज़्यादा हो जाए, फिर तीन गाय खरीद रहे हैं जो फिर
मतलब कि आपका जो आ, मतलब गायों का जो परिवार भैंसों का वो बढ़ता गया।
बढ़ते गया।
अच्छा, इसमें एक बात पूछना चाहेंगे, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र है, है ना, और महिलाओं को बहुत ही, और काफ़ी पुराने समय की अगर जैसे आप बात बता रही हैं, अठहत्तर में आपकी शादी हुई, अस्सी का दशक शुरू हुआ, तब भी इतनी ज़्यादा छूट नहीं थी, और आज भी कई ऐसी जगह है जहाँ पर महिलाओं को इतनी छूट नहीं मिलती है कि वो काम कर सके स्वतंत्र होके। घर का कैसा सपोर्ट रहा, आपके पति का कैसा सपोर्ट रहा?
सबका सपोर्ट रहा मतलब मेरे सास ससुर कहते थे ये नहीं ठीक है, घर से बाहर नहीं निकलना।
जी।
नहीं हमने सोचा ये बच्चों को कब पढ़ाया जब छोट बड़ा वाला बच्चा हुआ। तो इस संस्कार में पढ़ाते थे तो बहुत मुसीबतें झेलती थी कि वो मुसीबतें कहीं नहीं बताई जा सकती, ना घर ना बाहर। तो हमने सोचा अब क्या करेंगे तो ये होता औरतें के बाहर निकलेंगी तो बेइज्जती होगी घर की।
हम्म।
हमने बहुत दुख उठाया कि एक साबुन की, एक सब चीज़ की, हर हर परेशानियाँ परेशानियाँ झेलते हमने जो लिया करते गए, फिर हमने कोई किसी की बात नहीं माना। फिर हमने इनसे कहा कि हम तुम तो बाहर चले जाते अपने स्कूल का, हम ही यहाँ टीचर थे।
ठीक आपके पति। हम्म।
तो हमने क्या सोचा कि हमने क्या करेंगे, अब घर में बैठेंगे तो इधर उधर बातें होंगे। हमने अपना सोच अपने भारा से मूड़ से जैसे हमसे बनता वैसे ढो ढो के हम खिलाते थे।
हम्म।
हमको बहुत तकलीफ़ हुई जबकि हर चीज़ की ज़िम्मेदारी बढ़ती गई और मुसीबतें आती गई। मतलब अपनी कदम नहीं छोड़ा कि हमने करेंगे, हम अपनी सच्चाई पे चलेंगे।
मतलब आप डटी रही।
डटे रहे, हम छोड़े नहीं। हर आदमी कहता ये वो है वो है, मतलब हम किसी की बात नहीं मानते। अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए हम बहुत सोचा कि हम भी खेती में करते परेशानी, मतलब बच्चे हमारे आगे बढ़ें तो हमारा नाम चलेगा कि हमारे बच्चे कुछ करके। लोग कहते थे कि टीचर होते हैं उसके बच्चे पढ़ते नहीं हैं, हारा गाय भैंसे पाले हैं, इनके बच्चे पढ़ेंगे नहीं। मतलब हम ये कभी नहीं सोचा। हम अपने बच्चों को यह कहा कि मैंने खेती में कोई नहीं है, आगे पढ़ के आगे हमारी उत्सव बनाइए। हमको फिर पुरस्कार मिलते गए, हमने अपनी बातें का छोड़ते गए। हर गांव में परेशानी, डेयरी में परेशानी कि इतना दूध कहाँ से मिले। हमने मूड अपने जितना हमसे होता तहीं तो कुछ साधन नहीं थे, अपनी खोपड़ी पे धो के लाते। मतलब हमने अपने बच्चों को पढ़ाया, एक बच्चा डॉक्टर हुआ है, दूसरा टीचर हुआ है।
हम्म। आपकी बहुएं भी नौकरी करती हैं?
बहू छोटी वाली बहू पुलिस में है, बड़ी वाली नर्स है।
अच्छा।
कौन
मतलब आपके साथ जो हुआ वो आप अपनी बहू के साथ नहीं किया।
हाँ नहीं किया,
अच्छा आपको कई बार पुरस्कार दिया गया है। आपको किस किस से पुरस्कार मिला है?
कोई याद नहीं है।
मतलब जैसे राष्ट्रपति से प्रधानमंत्री से?
राष्ट्रपति तो मिला, राज्य सरकार से तो चौदह बार मिल चुका है।
किसने दिया था मुख्यमंत्री?
मुख्यमंत्री अखिलेश सिंह ने दिया, राजनाथ सिंह ने दिया और मोदी ने दिया और राष्ट्रपति तो हुआ को दिया।
हम्म। हम्म हम्म। अरे मतलब राष्ट्रपति से भी आपको पुरस्कृत किया गया है?
हाँ राष्ट्रपति से मिला।
और यहाँ गन्ना अनुसंधान से मिला।
अच्छा।
बहुत जगह और गन्ना अनुसंधान से हमने दिल्ली में गए थे।
अच्छा, दिल्ली भी आप गई थी।
दिल्ली किसान चैनल पर गए थे, वहाँ भी सम्मानित हुआ।
हम्म।
हमने बहुत पुरस्कार ले लिया। अब आखिरी दम तक अब जो आगे होगा वो सब सब महिलाएँ जो है ऐसा सोचें, ऐसा करें, ऐसा पढ़ाएँ। हमारा परिवार भी दो पोती हैं, एक बड़े की एक छोटे की।
अभी भी उम्मीद है और कितने पुरस्कार आपको मिलेंगे आगे? कुछ आगे आगे क्या सोचा है पुरस्कार के बारे में?
अब आगे अब आगे मरते जम से जो सोच लिया है वह तो है ही है।
<laughs>
अब ले अगले साल जो मिले को मिलेगा, बस इच्छा तो नहीं पूरी है।
पूरी हुई।
अब समाज जो है जो कहेगा वो समाज सब नारी अपना समाधान करें, अपना योग्य करें, अपना सम सबको बच्चे को अब सब हर घर में नारी सोचे कि हम अपने कदम से अपना कदम बढ़ाते चलें।
बिल्कुल। अच्छा ये बताइए कि जैसे जैसे शुरुआत में आपको बहुत समस्या आपने बताई, आप मतलब आंखों में आंसू भी आए आपके, बहुत समस्याएं आपने झेली हैं क्योंकि गांव का माहौल है और हर तरफ से उंगलियां उठती हैं।
गाँव
अब लेकिन वही लोग आपको जो है प्रोत्साहन देते होंगे, कहते होंगे कि नहीं बहुत अच्छा है, क्योंकि आपकी वजह से आपके घर का, आपके गांव का, समाज का नाम आगे बढ़ा। कितनी खुशी होती है अब उन चीज़ों को याद करके? तो आप परेशान होती हैं, लेकिन जो आपने काम किया जिसके लिए आपको पुरस्कार, कितनी खुशी होती है उसको लेकर के?
अब सब लोगों को खुशी है। अब गांव में भी एमसी भी बन गई, सब लोग चाहे जितने बजे दूध दिया में कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
सब समस्याएं अब जब पहले जो झेला वो झेला, अब कुछ नहीं झेलने का। अब आगे जो हो सकेगा उतना अब आगे बढ़ेंगे ना।
अच्छा, पति का कैसा सपोर्ट आपके रहा?
पति का पूरा सहयोग था।
पूरा सहयोग।
हाँ, दो दाना से, चारा से, दवा से, हर तरह सपोर्ट रहा। कोई में रोक नहीं थी कि क्या करेंगे।
अच्छा, अभी वर्तमान समय की अगर बात करें तो लगभग कितनी गाय और भैंस आपके पास हैं जो आप जिसका मतलब दूध व्यापार कर रही हैं?
हमारे पास अब गए गाय हैं बीस ठे, भैंस है छः।
और भैंस? छह भैंस हैं। तो लगभग कितना उत्पादन हो जाता होगा और कितना आप कलेक्शन कर लेती हैं अपनी बीएमसी में?
सौ डेढ़ सौ लव से दो सौ तक हो जाता।
लीटर?
हम्म, दो सौ लीटर हो जाता।
सुबह शाम का या एक बार का?
दो दोनों मीटिंग में, दोनों मिला के।
दोनों मिला करके? अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल। ये थी हमारे साथ बिटाना देवी जी, जिनको चौदह बार गोकुल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है मुख्यमंत्री द्वारा, वहीं राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री से भी इन्हें सम्मानित किया गया है, वहीं अन्य अलग-अलग मंचों पर भी इन्हें सम्मान मिला है। और इन्होंने बताया कि जिस तरह से गांव में एक गाय से शुरू किया था ये सफ़र इन्होंने, और आज के दौर में कई गाय हैं, भैंस भी हैं और बीएमसी चलाती हैं। एक सफल उद्यमी हैं, सफल महिला उद्यमी हैं। और महिलाओं से भी इन्होंने कहा है कि हर महिला को ये सोचना चाहिए कि उन्हें इस समाज में, इस अपने घर में अपनी भागीदारी स्थापित करनी होगी और कदम से कदम मिला करके चलना होगा। योगेश मिश्रा, उत्तर प्रदेश टाइम्स, लखनऊ।